तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं syllogism का क्वेश्चन नंबर है ये नौ। तो यहाँ पे नौवा क्वेश्चन में सात स्टेटमेंट है, पर मैंने यहाँ पे तीन लिखा है और तीन चार मैं बाकी लिख दूंगा। जब इसको मैं हम लोग तीनों पहले सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद तीन चार और लिख लेंगे स्टेट कंक्लूजन को। तो यहाँ पे स्टेटमेंट दिया हुआ है दो को। जैसे पहले भी मैंने वीडियो में बताया था कि दो स्टेटमेंट रहेगा, दो स्टेटमेंट रहेगा तो कैसे बनाते हैं, ये मैंने बताया था। तो लेकिन यहाँ पे कुछ अलग है उस वीडियो से, उस क्वेश्चन से ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा वो देखो। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, निगेटिव या पॉजिटिव को फाइंड करते हैं, ठीक है, करेंगे। ये पॉजिटिव सेंटेंस, ये भी पॉजिटिव सेंटेंस। अब देखो ये तीनों का तीनों पॉजिटिव सेंटेंस, पॉजिटिव पॉजिटिव। अब ये पॉजिटिव क्यों हुआ, तो आप लोग जाके स्पेशल हिंट्स में जाओ, उस उस वीडियो में जाकर देखो स्पेशल हिंट्स वाले वीडियो में कि कैसे मैंने आइडेंटिफाई करना सिखाया है प्लस और माइनस का। अगर कि मैं थोड़ा सा रिकॉल कर देता हूँ कि कोई भी सेंटेंस में नहीं नहीं लगा हुआ है, इसका मतलब वो निगेटिव सेंटेंस है। और नहीं लग, sorry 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 negative sentence कब होगा, जब नहीं लगा हुआ रहेगा। यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ है, मतलब ये सब के सब पॉजिटिव सेंटेंस है, ये मैंने बताया था। तो यहाँ पे सबसे पहले मार्किंग कर लिए तो सारा का देखो रूल नंबर वन मैंने क्या बताया था कि अगर कंक्लूज स्टेटमेंट पॉजिटिव तो उसका कंक्लूजन भी पॉजिटिव, ये मैंने बताया था। और निगेटिव का स्टेटमेंट का निगेटिव कंक्लूजन, ये मैंने बताया था कि अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव तो कंक्लूजन भी पॉजिटिव, अगर स्टेटमेंट निगेटिव तो कंक्लूजन भी निगेटिव। ये है रूल नंबर वन। तो रूल नंबर वन से पहले चेक करेंगे, मार्किंग करने के बाद रूल नंबर वन लगाते हैं। तो रूल नंबर वन है पॉजिटिव स्टेटमेंट, दोनों का दोनों पॉजिटिव, सारा का सारा पॉजिटिव, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, पॉजिटिव सारा है यहाँ पे। अभी चार और एक कंक्लूजन है वो भी मैं लिखूंगा, पहले इन तीनों को पहले सॉल्व कर लेते हैं उसके बाद। तो यहाँ पे फिर क्या करेंगे, सौ पचास लिखेंगे। तो सभी के लिए, सभी के लिए मैंने बताया था सौ और कुछ के लिए पचास, ये मैंने बताया था, ठीक। ये मार्किंग करने के लिए है रूल नंबर टू का। तो सभी के लिए सौ, ऑब्जेक्ट के लिए पचास, सभी के लिए सौ, ऑब्जेक्ट के लिए पचास, सभी के लिए सौ, ऑब्जेक्ट के लिए पचास, कुछ के लिए पचास, ऑब्जेक्ट के लिए पचास, कुछ के लिए पचास, ऑब्जेक्ट के लिए पचास। ये मैंने लिखवाया था, मार्किंग करने के लिए भी मैंने सिखाया था। उसके बाद क्या था, कि हम लोग सौ से पचास बना सकते हैं, ठीक, लेकिन हम लोग पचास से सौ नहीं बना सकते हैं। कटकुट का मतलब है नहीं बना सकते हैं और सही का मतलब है बना सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे करेंगे क्या, यहाँ पे क्या है, चाबी बंद। तो चाबी बंद कहाँ पे है स्टेटमेंट में, वो हमें खोजना है। चाबी दरवाज़ा नहीं है, दरवाज़ा बंद नहीं है, नहीं है तो बनेगा कैसे? बनेगा कैसे बनेगा? मिक्स करके, स्टेटमेंट को जोड़ करके। देखो यहाँ पे चाबी दरवाज़ा नहीं है, यहाँ पे हमको चाहिए क्या, चाबी और बंद, लेकिन यहाँ पे चाबी और दरवाज़ा है और यहाँ पे भी दरवाज़ा और बंद है, चाबी बंद किसी में नहीं है। तो किसमें किसमें मिल रहा है? स्टेटमेंट को जोड़ने पर चाबी बंद, मतलब स्टेटमेंट नंबर वन और स्टेटमेंट नंबर टू को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा? चाबी और बंद। लेकिन ये जुड़े जुटेगा कैसे, ये पहले मुझे बताओ। तो जुटेगा कैसे वो मैं तुम्हें मैं तुम्हें बताऊंगा, तुम मत बताओ, मैं तुम्हें बताऊंगा कि कैसे जुटेगा दोनों स्टेटमेंट। तो सबसे पहले दोनों स्टेटमेंट को जोड़ने के लिए एक रूल समझ लो, ठीक। यहाँ पे रूल्स है कि अगर एक स्टेटमेंट पॉजिटिव है और एक स्टेटमेंट एक स्टेटमेंट पहला स्टेटमेंट ये दूसरा स्टेटमेंट, पहला दूसरा स्टेटमेंट को जोड़ेंगे तो क्या बन मिलेगा, क्या मिलेगा? रुको पहले इसको ऐसे नहीं, हम लोग ऐसे लिखेंगे, देखो लिखेंगे पहला दूसरा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा? पॉजिटिव पॉजिटिव स्टेटमेंट को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा? पॉजिटिव। मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव को जोड़ेंगे तो पॉजिटिव मिलेगा, निगेटिव निगेटिव को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा? एक मिनट मैं देख लेता हूँ। पॉजिटिव निगेटिव निगेटिव को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा? निगेटिव निगेटिव, हाँ निगेटिव निगेटिव को जोड़ेंगे तो नो रिलेशन, मतलब रिलेशन ही नहीं बनेगा, मतलब वो क्वेश्चन ही नहीं बन सकता है, नो रिलेशन, ठीक। ये अब ये मैं क्यों लिखवा रहा हूँ, अभी और है, दो और है, प्लस माइनस, चाहे उल्टा पलटा रहे या नीचे ऊपर रहे कोई दिक्कत नहीं है, यही दो बनता है। तो प्लस माइनस का होगा माइनस, ठीक। अब बन क्या, ये बता, मैंने बता क्यों रहा हूँ, इसका ज़रूरत क्या है? तो हम लोग को सेंटेंस को कंबाइन करना है, स्टेटमेंट को कंबाइन करना है। तो सबसे पहले साइन को कंबाइन करेंगे। प्लस प्लस क्या बनता है, मैंने क्या बताया, प्लस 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 बनता है। तो यहाँ पे प्लस, ये प्लस है क्या, स्टेटमेंट है कि कंक्लूजन? कंक्लूजन है।
ये कंक्लूजन है, मतलब ये रूल वन को दर्शा रहा है कि अगर दोनों को अगर मिला के कोई भी स्टेटमेंट कंक्लूजन बन रहा है तो वो अगर वो हमेशा प्लस ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि ऊपर में प्लस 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 होता है, तो प्लस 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 होता है तो प्लस जितना भी कंक्लूजन प्लस में है, पॉजिटिव में है, वही सब कंक्लूजन सही होगा। तो ये सब प्लस में है, मतलब अभी तक ये लोग ये सब सही है, तो यहाँ सही है। तो यहाँ पे हम लोग फिर क्या करेंगे, ये तो हो गया कंक्लूजन से, प्लस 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 होता है, माइनस माइनस नो रिलेशन, मतलब रिलेशन नहीं बन सकता है, और प्लस माइनस माइनस मतलब प्लस और माइनस रहेगा, एक पॉजिटिव एक निगेटिव, तो माइनस रहेगा, इस तरह से रहेगा, ठीक है। तो अब हम लोग बनाएंगे कैसे, कंबाइन करेंगे। तो दोनों स्टेटमेंट में कॉमन क्या है वो हम लोग देखेंगे कि कॉमन है क्या। दरवाज़ा यहाँ भी, दरवाज़ा यहाँ भी है कि नहीं कॉमन है, मतलब हमको दरवाज़ा को कॉमन लेना है। कैसे लेंगे, इसको इस तरह से करके ले लिए, दरवाज़ा दरवाज़ा कॉमन। अब बचा क्या, चाबी बंद, चाबी बंद मिल गया हमको, चाबी बंद। लेकिन क्या बोला का स्टेटमेंट कि अगर प्लस प्लस दोनों को कंबाइन करेंगे तो क्या बनेगा कंक्लूजन, पॉजिटिव। ये पॉजिटिव है, मतलब अभी तक ये सही है। रूल नंबर वन इस पे अप्लाई हो रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, नंबरिंग चेक करेंगे। यहाँ पे चाबी है सौ, यहाँ पे भी सौ, अभी तक सही। यहाँ पे बंद है पचास, यहाँ पे भी बंद है पचास, सही। हम लोग कब चाबी और बंद को सही कर सकते हैं, कब, जब यहाँ पे दोनों कॉमन होगा। लेकिन मैंने एक बात नहीं बताया आपको कि दोनों में से एक, सॉरी, दोनों में से कोई एक कॉमन का वैल्यू सौ होना चाहिए। मतलब चाहे अगर मान लो ये गलती से पचास हो जाए और यहाँ पे पचास हो जाए तो कभी रिलेशन बन ही नहीं सकता है। कब बनेगा, जब यहाँ पे कोई दोनों में से कोई एक का वैल्यू सौ होगा। मतलब यहाँ पे सौ है, सभी है तो सौ है, सौ है तब रिलेशन बनेगा, प्लस प्लस पॉजिटिव पॉजिटिव बनेगा। लेकिन यहाँ पे अगर पचास दोनों में पचास तो यहाँ पे रिलेशन नहीं बन सकता है, नो रिलेशन हो जाएगा। यहाँ पे सौ, यहाँ पे पचास, सौ, मतलब दोनों में से कोई एक में भी सौ होना मैंडेटरी है, मतलब सौ होगा तभी रिलेशन बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो यहाँ पे दरवाज़ा में से एक का, यहाँ पे मैं ये भी रूल लिखवा देता हूँ, बहुत सारा रूल है यहाँ पे, लेकिन आपको ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है। पहला और दूसरा आपको अच्छे से याद हो गया होगा, पहले वाला वीडियो देखते हो तो ज़रूर आपको अच्छा से पहला रूल नंबर फर्स्ट और रूल नंबर सेकंड याद हो गया होगा। मैंने आज नया क्या बताया, तो ये बताया, ये तीनों बताया। और एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे नीचे में लिखते हैं, क्या था, एक कॉमन का वैल्यू सौ होना चाहिए, एक कॉमन वैल्यू बराबर सौ, ये होना ही चाहिए। कब? जब हम लोग स्टेटमेंट को मिक्स करेंगे, कंबाइन करेंगे तब। यहाँ पे हम लोग कंबाइन कर रहे हैं, plus plus positive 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 होता है, लेकिन यहाँ पे एक कॉमन का वैल्यू सौ होना ही चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। पचास पचास नहीं होना चाहिए, एक का तो सौ होना चाहिए। दोनों सौ हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, दोनों सौ हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक का सौ होना जरूरी है तो है, ठीक है। अब यहाँ पे एक कॉमन का वैल्यू सौ होना चाहिए, यहाँ पे सौ है तो यहाँ पे ये बन गया। कैसे बना? चाबी सौ, यहाँ पे भी सौ, बंद पचास, यहाँ पे भी बंद पचास, सही है, इसको हम लोग सही कर दिए। उसके बाद अब क्वेश्चन कंक्लूजन नंबर टू को यहाँ पे चाबी बंद, चाबी बंद कंबाइन करके है। अब देखो यहाँ पे ऐसा भी दे सकता है, मिक्स कर देगा चाबी दरवाज़ा। तो हम एक, एक पिछले वाले वीडियो में तो मैं, मैंने बताया था एक वाला का रूल कि अगर दो स्टेटमेंट है और एक ही स्टेटमेंट से बन रहा है तो कैसे बनाएंगे। जैसे इसी से बन रहा है हमको, तो हम दोनों को मिक्स क्यों करेंगे, नहीं करेंगे। जब इससे बन ही रहा है तो इस दोनों को कंबाइन करने की जरूरत ही क्या है, कोई ज़रूरत नहीं है। मान लो अगर यहाँ पे चाबी और दरवाज़ा होता, चाबी दरवाज़ा होता तो हम लोग चाबी दरवाज़ा से बनाते हैं, कंक्लूजन नंबर सिर्फ वन से बनाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे कंबाइन करने की ज़रूरत कब पड़ेगा, कब पड़ेगा, जब यहाँ पे कंक्लूजन में दोनों मिक्स करके दिया हुआ रहे, ऊपर नीचे करके दिया हुआ रहे, दोनों कंबाइन करके दिया हुआ रहे, और कॉमन तो होगा ही होगा, लेकिन कॉमन का वैल्यू सौ होना जरूरी है। अब यहाँ पे, यहाँ पे चाबी सौ, यहाँ पे सौ को पचास लिख दिया है, हम लोग सौ से पचास बना सकते हैं, तो यहाँ पे सही है। यहाँ पे बंद, बंद को पचास को पचास लिखा है, सही है, ठीक, ऐसे करके बनाना है। अब यहाँ पे बंद, बंद है, यहाँ पे पचास, यहाँ पे भी पचास, सही है। सौ को हम लोग पचास बना सकते हैं, चाबी को सौ को हम लोग पचास बना सकते हैं, सौ को पचास बना सकते हैं, तो ये भी सही, ठीक है। अब यहाँ पे इसको नोट डाउन कर लो और ये सब रूल लिख लो, ये वाला, ये वाला और ये वाला और ये वाला, ये एकदम ज़रूरी है। एक कॉमन का वैल्यू हमेशा सौ होना ज़रूरी है। वीडियो को पॉज करो और लिखो, तो लिख लिए। अब यहाँ पे कंक्लूजन नंबर चौथा से इसको हम लोग मिटाते हैं। चलो लिखा जाए, आप लोग भी लिखो साथ साथ। चौथा फटाफट बनाते हैं आप लोग।
सभी बंद चाबी हैं। कोई बंद चाबी नहीं है। कुछ चाबी बंद नहीं है, कुछ चाबी बंद नहीं है। अब सातवां लास्ट, कोई बंद कोई बंद, कोई चाबी बंद नहीं है। चाबी बंद नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसको उतारो क्वेश्चन को, और यहाँ पे चार सात स्टेटमेंट हो गया, पहले तीन वाला और अभी चार ये। तो हम लोग हम इन लोग इस इन सबको बनाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग को देख रहे हैं कि सब ये जो लास्ट का तीन है उसमें नहीं लगा हुआ है भैया। तो यहाँ पे बोल रहा है पॉजिटिव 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 होता है और दोनों को दोनों पॉजिटिव है। तो रूल नंबर वन क्या बोलता है कि स्टेटमेंट पॉजिटिव तो कंक्लूजन भी पॉजिटिव, लेकिन यहाँ पे स्टेटमेंट पॉजिटिव है और कंक्लूजन सारा का सारा निगेटिव है, सारा नहीं तीन निगेटिव है, तो ये सब कट जाएगा, बचेगा क्या ये वाला। ये अभी सही नहीं हुआ है, हमको चेक करना है। तो यहाँ पे है क्या, बंद चाबी, बंद चाबी किस में है, कंबाइन करके है, मिक्स करके है, तो बंद चाबी से बनाएंगे। तो दोनों कॉमन है, ये हम लोग पहले से ले चुके हैं, और एक, एक का वैल्यू सौ है, हम लोग ले चुके हैं। तो यहाँ पे बंद और चाबी का वैल्यू देखेंगे। अब यहाँ पे पहले ये तो पॉजिटिव हो गया, साइन लिख लिए इसका। अब सभी का वैल्यू सौ होता है और कुछ का वैल्यू पचास होता है, सॉरी ऑब्जेक्ट का वैल्यू पचास होता है। बंद यहाँ पे पचास को सौ लिख दिया है, होगा पचास से हम लोग सौ बना सकते हैं नहीं ना, तो यहाँ पे पचास को सौ लिख दिया है भैया, यहाँ पे पचास से सौ नहीं बना सकते हैं, तो मतलब ये गलती आगे चेक करने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक। जैसी गलती हुआ फटाक से काटो, आगे बढ़ो, इतना टाइम पास नहीं करने का। और ये होता है वीडियो समाप्त। और इन सब क्वेश्चन को आप लोग लिखो बढ़िया से कॉपी में, नोट्स की तरह बनाओ।